आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सवाल यहाँ पे दे रखा है हमें असर्शन और रीज़न का, यानी कि हमें बात करनी है जो असर्शन और रीज़न वाली स्टेटमेंट दे रखी है, क्या वो ट्रू है या फिर वो फॉल्स है। साथ ही साथ मुझे ये भी बताना है कि क्या हमारा दिया गया रीज़न हमारे असर्शन को जस्टिफाई कर रहा है या फिर नहीं। देखिए, सबसे पहले मेरी बात असर्शन की कह रहा है production of hirudin from transgenic Brassica required use of synthetic gene, कि हमारी जो hirudin की प्रोडक्शन थी हमारे Brassica के अंदर से, ठीक है ना, transgenic Brassica के अंदर से, उसके लिए हमें एक सिंथेटिक जीन की प्रोडक्शन करनी पड़ी थी। तो हमें बताना है क्या स्टेटमेंट ट्रू है या फिर फॉल्स है। देखिए, सबसे पहले समझते हैं हम hirudin को कि आखिरकार hirudin जो है वो क्या चीज़ होती है। तो देखिए, हमारा जो hirudin होता है ये बेसिकली होता है हमारा एक नेचुरली अकरिंग प्रोटीन। ये हमारा एक नेचुरली अकरिंग प्रोटीन होता है जो कि हमें किसके अंदर देखने को मिलता है, जो हमारे ब्लड सकिंग हिरुडिनेरिया होते हैं, ठीक है, या फिर हिंदी में बोलूँ तो ब्लड सकिंग जो लीचीज होते हैं उनके अंदर जो उनके सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं उनके अंदर ही प्रेजेंट होता है। अब देखिए, हमें इसकी क्या ज़रूरत है इस प्रोटीन की, तो बता देता हूँ, इस प्रोटीन के पास हमें देखने को मिलते हैं एंटी कोएगुलेंट प्रॉपर्टीज़, ठीक है। तो एंटी कोएगुलेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, यानी कि ये ब्लड को कोएगुलेट कोएगुलेशन नहीं होने देता है। तो हमारे जो हार्ट पेशेंट्स होते हैं उनको अगर हम इसको एडमिनिस्टर करेंगे तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ठीक रहेगा। क्यों? क्योंकि हमारे हार्ट पेशेंट्स के अंदर होता क्या है, आर्टरीज में ब्लॉकेज इसीलिए ही आती है कि जो ब्लड है वो धीरे धीरे कोएगुलेट होने लग जाता है, ठीक है ना, कई केसेस में। तो हम उनको क्या करते हैं, उनके ब्लड को पतला रखने के लिए हम उनको एंटी कोएगुलेंट ड्रग्स देते हैं, ठीक है। तो hirudin भी हमारा इसमें मदद कर सकता है। तो देखिए, जो हमारा hirudin है इसको बनाने की कोशिश की गई थी हमारे साइंटिस्ट के द्वारा एक प्लांट के अंदर से जिसका नाम है Brassica नैपस, ठीक है। तो हमारा जो Brassica नैपस है इसके द्वारा साइंटिस्ट जो है वो बनाने की कोशिश कर रहे थे इसको किस प्रकार से, हमारा जो hirudin का जीन है, क्योंकि आपको पता ही है जो जीन है वही तो क्या बनाते हैं, एमआरएनए बनाते हैं स्पेसिफिक, और वही स्पेसिफिक एमआरएनए प्रोटीन बनाएगा। तो हमारा hirudin का जीन प्रोटीन कौन सा बनाएगा, hirudin का। तो हमने क्या किया, hirudin के जीन को डालना था इस Brassica नैपस के अंदर, ठीक है। तो अब ये जो Brassica नैपस है ये क्या कहलाया जाएगा, ट्रांसजेनिक। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक फॉरेन जीन की सेगमेंट है जो कि ये रही। अब देखिए, ये जो जीन आया है ये यूकैरियोट से आ रहा है, ठीक है। तो यूकैरियोट्स के अंदर हमारा जो एमआरएनए होता है, या फिर अगर मैं बोलूँ जीन जो होता है वो हमारा दो प्रकार की सीक्वेंसेस के साथ प्रेजेंट होता है, ठीक है। दो सीक्वेंसेस होती हैं, मैं जीन्स को ही ले लेता हूँ। तो इसके अंदर दो सीक्वेंसेस होती हैं हमारी, एक होती है हमारी इंट्रॉन्स की सीक्वेंसेस और दूसरी होती हैं एक्सॉन्स की सीक्वेंसेस। देखिए, जो एक्सॉन्स होते हैं ये हमारे एक्सप्रेसिबल होते हैं, यानी कि यही अपने प्रोटीन्स को बनाते हैं। जो इंट्रॉन्स होते हैं वो नॉन कोडिंग होते हैं, उनसे कोई भी प्रोटीन हमारा नहीं बनता है, ठीक है। तो होता क्या है, हमें इन इंट्रॉन्स को निकालना पड़ता है ताकि एक्सॉन्स जो है वो हमारे हमें मिल पाए, ठीक है। इसलिए हमारा जो सिंथेटिक जीन है उसको बनाने की ज़रूरत पड़ी थी hirudin के प्रोडक्शन के लिए, उसको Brassica नैपस से। तो यानी कि दी गई असर्शन वाली स्टेटमेंट तो ट्रू है। बात करूँ अगर रीजन के बारे में, ये कह रहा है eukaryotic gene have intron sequences that need to be spliced out, बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है।
ठीक है ना, क्योंकि उसमें इंट्रॉन्स होते हैं तभी तो उसको सिंथेटिक जीन बनाने की जरूरत पड़ी है। इसलिए हमारा जो दिया गया सवाल है उसके लिए जो ऑप्शन ए है वो जाएगा बिल्कुल राइट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।